भ्यो नमो नमः। आज हम पढ़ रहे हैं विशेषोक्ति अलंकार। विशेष विशेषोक्ति अलंकार जो है, पहली बात तो ये अर्थालंकार है और दूसरा ये विरोध मूलक अलंकार है। विरोध मूलक अलंकार है, ये अर्था अर्थालंकार है और उसके बाद जब कैटेगराइज किया जाता है तो ये विरोध मूलक अलंकार में आता है, क्योंकि इसमें कार्य और कारण का आपस में विरोध दिखाया जाएगा। डेफिनेशन देख लेते हैं कि क्या है इसकी। विशेषोक्तिरखंडेषु कारणेषु फलावचः। विशेषोक्ति ही विशेषोक्ति अलंकार क्या है? अखंडेषु कारणेषु, अखंड कारण के होने पर भी, यानी कि कारण के मिल जाने पर भी, अखंडेषु का अर्थ है मिलितेषु, कारण के होने पर भी फलः अवचः, फल का कथन नहीं होना। फल क्या है? फल का अर्थ है कार्य, कि कारण के होने पर भी कार्य का नहीं होना विशेषोक्ति अलंकार है। यहाँ पर अखंडेषु कारणेषु ये सप्तमी विभक्ति है। सब सप्तमी विभक्ति क्या कहती है? किसी कार्य विशेष के होने पर, यानी कि अखंड कारण के होने पर भी कार्य का नहीं होना विशेषोक्ति अलंकार है। जो विभावना अलंकार है वो इसके अपोजिट है। उसमें क्या होता है? उसमें कारण नहीं होता लेकिन कार्य हो जाता है। यहाँ पर कारण उपस्थित होता है लेकिन कार्य नहीं होता। मिलितेष्वपि कारणेषु कार्यस्य अकथनम विशेषोक्ति ही। मिलितेषु अपि मिलने पर भी, किसके? कारणेषु, कारण के मिलने पर भी कार्यस्य अकथनम, कार्य का कथन नहीं होना ही विशेषोक्ति अलंकार है। यहाँ पर कारण तो होंगे, उस कारण के अकॉर्डिंग जो कार्य होना है वो नहीं होगा। और ये तीन प्रकार का होता है। पहला है अनुक्त निमित्ता, दूसरा उक्त निमित्ता, तीसरा है अचिंत्य निमित्ता। अनुक्त निमित्ता वो होता है जहां पर कारण जो है उन कारणों के कारण कार्य तो नहीं हुआ, लेकिन उन वो जो कारण है उसको उक्त नहीं किया गया, अर्थात बताया नहीं गया, एक्चुअल नहीं बताया गया कि क्या कारण था जो कार्य नहीं हुआ। और उक्त निमित्ता है वहां पर कारण बताया जाएगा और कार्य इसमें होगा ही नहीं। और तीसरा जो है अचिंत्य निमित्ता है, वो चिंतन का विषय ही नहीं होता, वो हमारी सोच समझ से परे का विषय होता है। आइए हम उदाहरण से देख लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा है वो उक्त निमि अनुक्त निमित्ता है, जहां पर कारण को कहा ही नहीं जाएगा, कारण तो बताए जाएंगे लेकिन एक्चुअल क्या बात है वो नहीं बताया जाएगा। तो ये हमारा उदाहरण है। निद्रानिवृत्तावुदिते द्युरत्ने सखीजने द्वारपदं प्राप्ते श्थलीकृताश्लेषरसे भुजङ्गे चचाल नालिङ्गनतो अङ्गना सा।
निद्रा निवृत्ता उदिते द्युरत्ने, निद्रा निवृतो, ये भी सप्तमी विभक्ति को बता रहा है, निद्रा निवृतो कि निद्रा के निवृत्त हो जाने पर, खुल जाने पर, उदिते द्युरत्ने, द्युरत्ने होता है सूर्य, सूर्य के उदय हो जाने पर, सखी जने द्वार पदम प्राप्त, ये वही सप्तमी विभक्ति के सखी जन का द्वार पर आ जाने पर, उनका प्राप्त हो जाने पर, शतलीकृत आश्लेष रसे भुजंगे, भुजंगे जो शब्द है वो किसके लिए है? प्रेमी के लिए, कि प्रेमी के ये जो है शथलीकृत आश्लेष रसे, आश्लेष होता है आलिंगन करना, रस उसका आनंद, और जो आनंद है, आलिंगन का जो आनंद है उसको शिथिल कर देने पर भी, प्रेमी के द्वारा जो आलिंगन का आनंद था उसको शिथिल कर देने पर भी चचाल वो विचलित नहीं होती, हटती नहीं। चचाल होता है विचलित होना या हटना, न नहीं, ना विचलित हुई या ना हटी। आलिंगन तो आलिंगन से, अंगना सा, सा अंगना, वह प्रेमिका आलिंगन से नहीं हटी, आलिंगन से विचलित नहीं हुई कि वो आलिंगन किए हुए है। अब देखिए कारण क्या क्या है कि निद्रा खुल गई है, अब निद्रा खुल गई है तो आलिंगन हट जाना चाहिए था। दूसरा सूर्य उदय हो गया, इट मीन्स सुबह हो गई है, दिन निकल गया है, तो आलिंगन दूर हो जाना चाहिए था। सखियां सहेलियां जो है वो दरवाजे पे आ गई है, तब भी वो जो है आलिंगन हट जाना चाहिए था। फिर जो प्रेमी है जिसने आलिंगन किया हुआ था उसने भी अपनी भुजाओं को शिथिल कर दिया, दूर कर दिया है, वो आनंद भी नहीं है अब। फिर भी जो अंगना है वो उस आलिंगन को नहीं छोड़ रही है। अब कारण तो क्या है, जो कारण यहाँ बताए गए हैं उसके कारण कार्य क्या होना था, उस अंगना को वो आलिंगन छोड़ देना चाहिए था, लेकिन अंगना ने वो आलिंगन छोड़ने रूपी कार्य को नहीं किया, वो अभी भी आलिंगन किए हुए है। तो ये क्या है, कारण के होते हुए भी कार्य का नहीं होना। और ये अनुक्त क्यों है, यहाँ पे ये कारण तो दिए गए हैं कि निद्रा खुल गई है, सखियां आ गई है, सूर्य उदय हो गया है और प्रेमी जो है उसने बाहों को शिथिल कर दिया है, ये सब कारण तो दे दिए हैं, लेकिन जो मुख्य बात है वो आलिंगन को क्यों नहीं छोड़ रही है, क्योंकि अतिशय प्रेम है, अतिशय अनुराग है, इसके कारण वो आलिंगन को नहीं छोड़ रही है। तो ये बात यहाँ नहीं बताई गई है, इसलिए अनुक्त निमित्ता है। यहाँ पर जो कारण विशेष जो है वो अनुक्त है, वो कहा नहीं गया है। दूसरा हमारा उदाहरण है उक्त निमित्ता, इसमें कारण क्या है वो भी बताया जाएगा। हाँ, कारण जो है उसके कारण कार्य नहीं होगा। उदाहरण है इसका, कर्पूर इव दग्धोऽपि शक्तिमान् यो जने जने नमोस्तौ वार्यवीर्याय तस्मै मकर केतवे। कर्पूर इव दग्धोऽपि, कपूर के समान दग्ध होने पर भी शक्तिमान यो जने जने, यह जो जने जने जन जन में शक्तिमान अपनी शक्ति को स्थापित किए हुए हैं, शक्तिमान है, अपनी शक्ति का प्रभाव डाल, डाले हुए हैं। कौन? कामदेव की बात हो रही है कि शिव ने कामदेव जी को जो है जला दिया था, भस्म कर दिया था, वो कर्पूर के समान जल जाने पर भी, अब देखिए शरीर ही नहीं रहा तो उसकी शक्ति जो सामर्थ्य है उसका कोई मतलब नहीं, लेकिन फिर भी उसका सामर्थ्य है।
नमः नमोस्तु वार्य, नमोस्तु अवार्य वीर्याय। अवार्य वीर्याय होते हैं जो अकुंठित पराक्रम है, जो जिसका पराक्रम कुंठित ना किया जा सके, ऐसे पराक्रम वाले को कौन है वो? मकर केतवे, कामदेव को तस्मई उस कामदेव के लिए नमः नमन है कि जिसके पराक्रम को कुंठित ना किया जाए, ऐसे कामदेव के लिए नमन है। अब यहाँ पे कारण क्या है? कपूर के समान दग्ध होने पर भी, यानी कि उसके शरीर के जल जाने पर भी, यदि शरीर जल गया है, ये कारण हो गया है, तो कार्य क्या होना चाहिए? उसकी शक्ति सामर्थ्य समाप्त हो जाना चाहिए। लेकिन शक्तिमान अभी भी वो शक्तिमान है, उसकी शक्तियां हर किसी इंसान के अंदर वो काम वासना के रूप में विराजमान है। तो कारण ये है शरीर का जलना और कार्य होना था सामर्थ्य शक्ति से रहित होना, वो कार्य नहीं हुआ, अभी भी वो शक्तिमान है। तो यहाँ पे कारण जो है वो बताया जा रहा है कि क्या है, शरीर जल गया है, ये कारण है। यहाँ पे कारण को बताया गया है, इसलिए ये उदाहरण क्या है, उक्त निमित्ता का है। तीसरा है हमारा अचिंत्य निमित्ता। ये क्या होती है? ये हमारे चिंतन का ही विषय नहीं है, और ये जो उदाहरण है वो उदाहरण भी कामदेव से ही है, कामदेव से संबंधित है। देख लेते हैं इसको। स एकस्त्रीणि जयति जगन्ति कुसुमायुध हरतापि तनुं यस्य शंभुना न बलं हृतम्। सह एकस्त्रीणि जयति, सह कामदेव के लिए आया है, सह कुसुम आयुध, वह जो जिसके फूल के अस्त्र है, जिसके पास फूलों वाले अस्त्र वाला, वह फूल के अस्त्र वाला एक एक, वह एक, यानी कि कामदेव त्रीणि जगंती जयति, तीनों जग को जीतता है, जिसने जीत लिया है। और अस्त्र क्या उसके पास? फूलों वाला अस्त्र है, और उसी से उस अकेले नहीं तीनों जग को जीत लिया है। हर्ता अपि तनुम यस्य, जिसके तनुम शरीर को हर्ता अपि हर लेने पर भी शंभुना ना बलम हृतम, लेकिन शंभु के द्वारा अर्थात शिव के द्वारा उसके बल को बलम न हृतम, बल को नहीं हरा गया है। अब यहाँ देखिए क्या है, यहाँ पे कारण क्या है, तनु शरीर का हरण तो कर लिया है। अब जब शरीर का हरण हो गया है तो बल का हरण भी हो जाना चाहिए। यहाँ पे शरीर का हरण रूपी कारण तो है, लेकिन बल का हरण रूपी कार्य नहीं हुआ है। तो ये क्या है, कारण के होने पर भी, अर्थात शरीर का नाश होना, शरीर का हरण होना, ये कारण के होने पर भी बल का नाश नहीं होना, ये कार्य यानी कि बल का नाश हो जाना था, बल का नाश नहीं हुआ है, यानी कि बल नाश वाला कार्य यहाँ पर नहीं हुआ है। और ये अचिंत्य क्यों है? क्योंकि ये हमारे चिंतन का विषय नहीं है, ये शास्त्र गम्य बातें हैं, शास्त्र सम्मत बातें हैं, इसमें हमारे विचार शक्ति कोई कार्य नहीं कर सकती, इसलिए इसको अचिंत्य निमित्ता कहा गया है। तो एक बार देख लेते हैं क्या है विशेषोक्ति अलंकार जो है वो अर्थ अलंकार है। फिर इसके वर्गीकरण जब करते हैं वो विरोध मूलक आता है, क्योंकि कार्य और कारण में इसमें विरोध है। तो इसकी डेफिनेशन क्या है कि जहां पे कारण के उपस्थित होने पर भी, कारण के मिल जाने पर भी कार्य का नहीं होना, कारण होगा कार्य नहीं होगा। तीन प्रकार का है, अनुक्त निमित्ता, उक्त निमित्ता और अचिंत्य निमित्ता। अनुक्त में कारण एक्चुअली नहीं कहा जाएगा, और वहां पे उदाहरण यही कि कारणों के होने पर भी कार्य नहीं होगा। यहाँ पर निद्रा खुल गई है, सूर्य उदय हो गया है, सखी दरवाजे पे आ गई है और जो प्रेमी है उसने भी वो आलिंगन वाला आनंद है उसको शिथिल कर दिया, लेकिन उसके बाद भी जो अंगना है उसने आलिंगन को नहीं छोड़ा है, आलि-, आलिंगन छोड़ने वाला कार्य नहीं हुआ है इन कारणों के होते हुए भी। दूसरा है जहां पर कपूर के समान कामदेव का जो शरीर है वो दग्ध हो गया है, लेकिन उसके बाद भी उसकी शक्ति अभी है, जबकि शक्ति रहित हो जाने वाला कार्य होना था वो नहीं हुआ है कारण के होने पर। तीसरा भी यही है कि जो शिव है उन्होंने उसके शरीर का हरण तो किया लेकिन बल का हरण नहीं किया, शरीर का हरण होने पर बल हरण होना था, ये कार्य नहीं हुआ। तो ये हमारा विशेषोक्ति अलंकार है। धन्यवाद।